कुरुंतियों के नाम पॉलूस प्रेरित की पहली पत्री, तेरवा अध्याय, यदि मैं मनुश्यों और स्वर्गदूतों की बोलियां बोलूं और प्रेम न रखूं, तो मैं ठन ठनाता हुआ पीतल और जन जनाती हुई जान जूं। और यदि मैं भविश्द्वानी कर सकूं, और सब भेदों और सब प्रकार के ज्ञान को समझूं, और मुझे यहां तक पूरा विश्वासों की मैं पहालों को हटा दूं, परन्तु प्रेम न रखूं, तो मैं कुछ भी नहीं। और यदि मैं अपनी संपूर्ण संपत्ति कंगालों को खिला दूं, या अपनी देह जलाने के लिए दे दूं, और प्रेम न रखूं, तो मुझे कुछ भी लाब नहीं। प्रेम धीरजवन्त है, और क्रपाल है, प्रेम डाह नहीं करता, प्रेम अपनी बढाई नहीं करता, और फूलता नहीं, वे अनरीती नहीं चलता, वे अपनी भलाई नहीं चाहता, जुंजलाता नहीं, बुरा नहीं मानता, कुकर्म से आनंदित नहीं होता, परंतु सत्य से आनंदित होता है, वे सब बातें सह लेता है, सब बातों की प्रतीती करता है, सब बातों की आशा रखता है, सब बातों में धीरज धरता है, प्रेम कभी टलता नहीं, भविश्द्वानिया हों तो समाप्त हो जाएंगी, भाशाय हों तो जाती रहेंगी, ज्यान हो तो मिट जा जब मैं बालक था तो मैं बालकों की नाई बोलता था, बालकों का सम्मन था, बालकों कीसी समझ थी, परंतु जब सियाना हो गया, तो बालकों की बातें छोड़ दी, अब हमें दरपण में धुंदला सा दिखाई देता है, परंतु उस समय आमने सामने देखेंगे, इस समय मेर ज्ञान अधूरा है परंतु उस समय ऐसी पूरी रीती से पहचानूगा जैसा मैं पहचाना गया हूँ. पर अब विश्वास, आशा, प्रेम ये तीनों स्थाई हैं पर इन में सबसे बड़ा प्रेम है.